जी श्री SANTBETRA ASHOK जी, और जिस प्रकार से भारत पाकिस्तान द्वारा फैलाए जा रहे आतंकवाद से पीड़ित है, उसी प्रकार से ईरान में भी यही हो रहा है। अभी हाल ही में पाकिस्तानी आतंकवादियों ने वहां पर हमला किया जिसमें 21 ईरानी शहीद हुए। ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पे जो ईरान है वो बैलिस्टिक मिसाइल से हमला कर सकता है। ऐसी स्थिति में हमारा प्रश्न आपसे ये है कि यदि एक ओर से ईरान जो है पाकिस्तान पर बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करता है और दूसरी तरह से भारत जो है वो एयर स्ट्राइक के लिए पूरी तरह से तैयार है आने वाले समय में, तो ऐसी स्थिति में दो तरफा हमला क्या झेल पाएगा पाकिस्तान?
देखिए, जब आदमी की इमेज ख़राब हो जाती है, आपकी जब इमेज ख़राब होगी है तो फिर आपको कोई भी लाइक नहीं करेगा। पाकिस्तान ने ये सब करके अपनी इमेज ख़राब की है। भारत ने तो दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। मोदी जी ने पीएम बनते ही नवाज शरीफ को इनवाइट किया था, अपना निकटतम पड़ोसी मित्र के नाते, लेकिन उन्होंने मित्रता तो निभाई नहीं।
ये कहा जाता है कि जब दो देश होते हैं तो अगर
मोदी जी ने ये भी कहा था कि भैया हमारे साथ कंपटीशन करना है तो गरीबी हटाने में करो, टेक्नोलॉजी में करो, देश को आगे बढ़ाने में करो, लेकिन ये कंपटीशन नहीं है कि आप वहाँ से चार बंदे भेजते हो, यहाँ पे दस मार जाते हैं।
और उनसे जो सहायता लो।
अगर तुम्हारा हमारा एक मरेगा तो तुम्हारे दस मरेंगे, तो अगर हमारे यहाँ चालीस मरे हैं तो वहाँ चार सौ मरे हैं। ये बात और है कि ये एक बहुत बड़ी गलती की है हमारी सेना ने, जो इस चीज़ का जो जवाब मांग रहे हैं अपोजिशन में कि हाँ भाई कितने मरे थे, तो उनको साथ लेके जाना चाहिए था।
हाँ, ये ये समय SOCIAL MEDIA पे ये भी है कि अगली एयर स्ट्राइक जब होगी,
अब भी अब भी अब भी अब भी वो लोग जो हितैषी हैं पाकिस्तान के, वो पाकिस्तान की इज्जत को इस तरीके से बचाना चाहते हैं कि नहीं वहाँ कुछ हुआ नहीं है, ये सब पेड़ गिरा के आ गए हैं, तो पाकिस्तान को उनको इनवाइट करना चाहिए, इंटरनेशनल MEDIA को इनवाइट करे उस उसे क्या बोलते हैं लोकेशन पे, तो इंटरनेशनल MEDIA तो इतना हाईटेक है, वो तो सब कुछ पता चल जाएगा, क्यों नहीं कर रहा है?
अगर पेड़ ही गिराए गए खाली।
हाँ, अगर पेड़ ही गिरे हैं तो उनको बुलाना चाहिए था, इसको तो पूरे में करना चाहिए था। तुम कितने भी सबूत मिटा लो, लेकिन इंटरनेशनल MEDIA इतना हाईटेक है, आप उसको बुलाओगे कुछ ना कुछ निकलेगा।
जी श्री SANTBETRA ASHOK जी, और अभी हाफिज सईद का एक साक्षात्कार करने के लिए संयुक्त राष्ट्र का प्रतिनिधिमंडल पाकिस्तान जाने वाला था, लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। इसके पीछे आप क्या कारण देखते हैं?
भाई हाफिज सईद का एक्सपोजर तो उतना ही है, उसका एक्सपोजर तो उतना ही है, उससे अगर आप बात करोगे तो उसके मुंह से आतंकवाद की बात निकलेगी, वो तो राष्ट्रवाद की बात तो करेगा नहीं, देश प्रेम की बात तो करेगा नहीं। वो जब उसके मुंह से ऐसा निकलेगा तो इमेज किसकी ख़राब होगी? ऑलरेडी इतनी धूमिल हो चुकी है, उसमें कुछ नज़र ही नहीं आ रहा है।
भारत के कई नेता इस समय पाकिस्तान के पोस्टर बॉय बन चुके हैं, जिसमें CONGRESS अध्यक्ष श्री RAHULGANDHI का नाम सबसे ऊपर आता है, क्योंकि उन्होंने भी जो बालाकोट में एयर स्ट्राइक हुई है उसके सबूत मांगे हैं। हमारा आपसे प्रश्न ये है कि आने वाले समय में जो भी सरकार रहे, क्या उसको एयर स्ट्राइक करते समय या कोई सैन्य कार्रवाई करते समय इन राजनीतिक नेताओं को भी साथ ले जाना चाहिए ताकि उन्हें पूरा सबूत मिल सके और उसके बाद जो है वो सैन्य कार्रवाई की जाए?
ये पाकिस्तान प्रेम जो है भारत के नेताओं में सिर्फ इलेक्शन के टाइम पे जागता है। वो सिर्फ इसलिए जागता है कि एक फैनेटिक वोट, वोट बैंक जो है, अनपढ़ वाला, पढ़ा लिखा नहीं, अनपढ़ वाला फैनेटिक वोट बैंक जातिवाद के तहत धर्म को सपोर्ट करने के उसमें इनका साथ दे सकता है। उस उसमें जो है ये उधर के हक की बात करते हैं।
अभी
अदरवाइज अब जो पोजीशन है, अब आप देखिएगा, अब वो पोजीशन नहीं है। जिस वोट बैंक जो 15% से 20% के बीच है, जिसके सिर पर CONGRESS ने जो बाइसेक्शन किया था 1971 के बाद, 73 के बाद कंस्टिट्यूएंसीज का, वो अब शटर्ड हो चुका है, क्योंकि उसमें जो है कई पार्टी आ गई और हर एक पार्टी ने अपना जो है विनिंग फंडा वही मान के चले हैं। इसलिए जो है अब ये पुराने मुद्दे जो हैं छूट जाने चाहिए, ये पुरानी टेक्निक्स जो हैं जीत के लिए छूट जानी चाहिए। अब तो आपके जो मुद्दे होने चाहिए वो होने चाहिए विकास के, देश के विकास के, देश प्रेम के।
लेकिन वो तो नहीं है।
देखिए कितनी विडंबना है कि विपक्ष के नेता बोलते हैं मैं भारत माता की जय नहीं बोलूंगा। ये विडंबना है। भारत माता की जय बोलने का अधिकार केवल BJP को थोड़ा है, सबको है।
जी श्री SANTBETRA ASHOK जी, और जिस प्रकार से CONGRESS अध्यक्ष श्री RAHULGANDHI का देश प्रेम मात्र 10 दिन तक ही टिक पाया और उसके बाद वो भी एयर स्ट्राइक के सबूत मांगने लगे।
उन्होंने प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI पर यह भी आरोप लगाया है कि पाकिस्तान के विरुद्ध अपनाई जाने वाली किसी भी रणनीति का जो खुलासा है, जो साझा है, वो प्रधानमंत्री उनसे नहीं कर रहे हैं। हमारा आपसे प्रश्न ये है कि CONGRESS क्या इस बात की गारंटी दे सकती है कि यदि प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI किसी भी रणनीति का को साझा करते हैं यदि इन विपक्षी दलों के साथ, तो इस बात की क्या गारंटी है कि ये सूचना पाकिस्तान तक नहीं पहुंचेगी? क्योंकि जिस प्रकार से CONGRESS के नेता मणिशंकर अय्यर स्वयं पाकिस्तान जाकर के मोदी जी को हटाने की गुहार लगाते हैं, उससे इस बात की क्या गारंटी है कि यदि देश हित में कोई भी निर्णय लिया जाने वाला है पाकिस्तान के विरुद्ध और उसे विपक्षी दलों को बताया जाता है तो उसकी सूचना पाकिस्तान तक नहीं पहुंचेगी।
ये CONGRESS अब भी ओल्ड टैक्टिक्स को यूज कर रही है और वो ओल्ड टैक्टिक्स में जिनको ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं है, वो युद्ध नीति उनके लिए तैयार करते हैं। राहुल जी का गला खराब हो गया, राफेल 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 चिल्ला के, क्या हुआ? टाइम टाइम फिस हो गया। उससे पहले वो नोटबंदी पे चिल्लाते रहे, वो छोड़ना पड़ा। राफेल राफेल चिल्ला चिल्ला के वो गला खराब हो गया। उसके बाद अब तीसरा उन्होंने राम मंदिर का मुद्दा उठाया था कि क्यों नहीं बना रहे हैं। भैया पहले अपनी तरफ देखिएगा, आपने क्यों नहीं बनाया, आपको भी तो बहुत समय मिला, इनको तो ये पाँच साल मिले, उससे पहले के दस साल आपके पास थे। What was the progress by you?
और इन्हीं के शासनकाल में बाबरी मस्जिद विध्वंस हुआ था, इन्हीं के शासनकाल में उनके पिता ने शिलान्यास कराया था।
तो आपने क्या किया?
वही।
तुष्टिकरण के तहत आप अपनी स्किन को
हम्म।
बचाते रहे कि वोट बैंक ना खिसक जाए। मोदी जी ने तो कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लिया जिसमें ये पता लगे कि मोदी जी वोट बैंक के लिए डिसीजन ले रहे हैं। ट्रिपल तलाक का डिसीजन
हम्म।
कोई भी नहीं ले सकता,
बिल्कुल नहीं। हम्म।
लेकिन वो सीधा पड़ा, वो सीधा पड़ा, उल्टा नहीं पड़ा। वो वोट बैंक जो है 50% जो है ऑटोमेटिकली जिनके फेवर की बात कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र होगा।
जी श्री SANTBETRA ASHOK जी, तो इस चर्चा के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और एक प्रकार से हम इस भविष्यवाणी के माध्यम से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री श्री इमरान खान को इस बात के लिए सचेत करना चाहते हैं कि वे अपनी सुरक्षा का विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि यदि उन्होंने पाकिस्तान में फैले आतंकवाद को समाप्त करना चाहा तो ये उनके लिए प्राणघातक सिद्ध हो सकता है। ये हमारी एक तरह से सावधानी वाली चेतावनी है जो हम पाकिस्तान के प्रधानमंत्री श्री इमरान खान को पहुंचाना चाहते हैं। वे अपनी सुरक्षा का विशेष रूप से ध्यान रखें और आतंकवाद के विरुद्ध जो भी कार्रवाई करना है वो करते रहें, लेकिन इस कीमत पर कि इससे उनके जीवन को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है।
आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा, आप अपनी राय हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि आपने हमारा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तभी हम अपने अखंड भारत के स्वप्न को जन जन तक पहुंचा पाएंगे। आने वाले समय में बहुत सारे दर्शकों ने चुनावी तिथियों को लेकर के एक बार पुनः भविष्य का विश्लेषण करने का हमसे अनुरोध किया है। हम उस पर कार्य कर रहे हैं और बहुत शीघ्र आपको चुनावी तिथियों के अनुसार क्या परिणाम आएंगे भविष्य में, इसका भी विश्लेषण करेंगे श्री SANTBETRA ASHOK जी के साथ। तो आपने हमारा चैनल देखा, इतना हमें समय दिया, इसके लिए आपका हृदय से आभार। नमस्कार।